कान्हा का welcome पहली बार कृष्ण कन्हैया जब घर आए, welcome Shilpi Ki Duniya. अगर आप नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो देखिए कृष्ण कन्हैया का welcome हुआ, उसके बाद उनका जो उनके लिए जो ड्रेस आया है वो उनको पहनाया गया। मंदिर से पहली बार कृष्ण कन्हैया घर आए हैं। देखिए ये उनका झूला बिस्तर कैसा लग रहा है आप लोग ज़रूर बताइएगा। ये उनका ड्रेस, पगड़ी, इयररिंग्स, बांसुरी, हाथ का और गले का सेंट, परफ्यूम, हेयर सब कुछ है। ये रहे छोटे से नंदलाल लड्डू गोपाल। तो मैं आपको दिखाऊंगी कि लड्डू गोपाल को पहली बार कैसे तैयार किया गया घर में आने के बाद। तो देखिए सारी, सारा सामान रेडी है। अब लड्डू गोपाल का ड्रेस चेंज किया जा रहा है। ये ड्रेस उतर गया लड्डू गोपाल का। अब लड्डू गोपाल स्नान करेंगे। तो लड्डू गोपाल स्नान कर रहे हैं गंगा जल से अच्छे से। उसमें थोड़ा सा मीठा शक्कर और घी डाल के स्नान करवा दिया गया लड्डू गोपाल को। अभी छोटे बच्चे हैं तो बहुत ज़्यादा स्नान नहीं कराएंगे क्योंकि उनको ठंड लग सकती है ना। अभी तो वो दूसरा दिन ही प्रवेश हुआ है। तो देखिए अब धीरे धीरे स्नान हो गया, हो रहा है लड्डू गोपाल का। अब हो गया स्नान, जल्दी से टॉवल से उनको पोंछ दिया जाएगा उनके शरीर को, छोटे छोटे हाथ पैर, उनके फेस, उनकी बॉडी को पोंछ दिया जा रहा है एकदम प्यार से, नन्हे बच्चे की तरह। अब आप देखेंगे कि जब लड्डू गोपाल पुछा गए तो सबसे पहले हम उनको पैंट पहनाएंगे। तो ये पैंट थोड़ा सा फिटिंग है, पहले इस पैर में, then फिर इस पैर में। अब ये पैंट पहन लिए लड्डू गोपाल। देखिए क्यूट लग रहे हैं ना लड्डू गोपाल, पैंट पहन के रेडी हैं। अब कच्चा धागा, मौली धागा उनको पहनाया जाएगा, बांधा जाएगा। रक्षा सूत्र है, इनको हर चीज़ से रक्षा करे इनका। लड्डू गोपाल को रक्षा सूत्र बांधा जा रहा है।
क्योंकि लड्डू गोपाल खुश रहे हैं और फैमिली में सभी लोगों को खुश रखें, है ना? और लड्डू गोपाल सबकी रक्षा करें। अब देखिए रक्षा सूत्र आ हो गया। अब इनका हाथ वाला जो कंगन है वो बनाया जा रहा है। इसके बाद इयररिंग्स, ये टॉप्स है, छठी में बाली बनाया जाएगा। अभी इयररिंग्स, मैचिंग मैचिंग इयररिंग्स आया है लड्डू गोपाल को। फैशन में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। आजकल के छोटे छोटे बच्चे भी बहुत फैशन करते हैं। तो लड्डू गोपाल अब हेयर भी उनको बना दिया गया। अब ड्रेस पहले लंबे वाले हाथ में, फिर छोटे वाले हाथ में। हम्म, तो देखिए ड्रेस पहन लिए लड्डू गोपाल। अब नेकलेस पहनेंगे। देखिए सारी ज्वेलरी जो है वो मैचिंग है, है ना। ब्लू ड्रेस पहने हैं तो ब्लू ही नेकलेस भी पहनेंगे। ब्लू नेकलेस, चूड़ी, बांसुरी, बांसुरी भी हो गया। अब फिर हेयर, अब मुकुट। कितना सुंदर, कितने सुंदर हो गए ना, देखिए कितने क्यूट लग रहे हैं लड्डू गोपाल, कितने प्यारे से लग रहे हैं। तो लड्डू गोपाल को देख सकते हैं, लड्डू गोपाल का श्रृंगार हो गया है। अब लड्डू गोपाल को दूध पिलाया जाएगा क्योंकि बहुत छोटे हैं तो इनको दूध पिलाया जा रहा है। देखिए कितने प्यार से दूध पिलाया जा रहा है ना, लड्डू गोपाल दूध पी रहे हैं। तो आप लोगों भी बताइएगा आप लोगों को ये वीडियो कैसी लग रही है। होप सो कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत पसंद आएगी, क्योंकि मैंने छोटा सा वीडियो बनाया है आप सब लोगों के लिए। मेरे लड्डू गोपाल कैसे लग रहे हैं और ये लड्डू गोपाल का श्रृंगार कैसा लग रहा है आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा। और लड्डू गोपाल को ढेर सारा प्यार दीजिएगा। तो देखिए रेडी हो गए हैं, दूध पी के तैयार हैं, अब खेलेंगे कूदेंगे, है ना। तो रेडी हैं। आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.